हैलो फ्रेंड्स मैं सुर्यस कुमार्तिवारी आपका लेट्स स्टड़ी इंडिया के आउनलाइन लर्निंग पिर्फार्म पर हार्दित स्वागत करता हूं जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 10 और 12 के बोर्ड के एजामनेशन्स आने वाले हैं तो हम लोग सोच रहे हैं कि कुछ बच्चों को एक अलग कॉंसेप्ट दिया जाए एक क्रैस कोर्स टाइब का तो उसी में मैथमेटिक्स के लिए मैं आपको सुर्यस कुमार्तिवारी सब कुछ बताऊंगा और कोसिस करूंगा कि डेड़ महीने के अंदर आपके सभी मैथमेट के बाद पता चिलेगा कि नहीं मैथमेटिक्स अगर पढ़ लिए हैं इस परकार से तो आपका सौ में 95 प्लस तो आने आना है यह गारंटी 100 प्रसेंट है स्टार्ट करते हम लोग रिलेशन से सबसे पहले आपका आता है रिलेशन क्या होता है हर एक चीज को बताए जाएगा और कैसे question को हम समझना है कैसे आपका answer क्या आना चीए इन सब बाते बड़ा ध्यांस देखिएगा तो 12 है 12 CBSC board 12 CBSC board की बात करते हम आपको बताया जाएगा mathematics इसकी बात हम लोग करेंगे सबसे पहला आपका जो chapter श्टार्ट होता है वो है रिलेशन सबसे पहला जो chapter आपका है वो क्या है relation के केवल दो वीडियो मैं बनाऊंगा एक में पूरा concept में आपको दे दूँगा और एक में जितने related important question आने वाले है एक्जाम में आप बस उतने question कर लिजेगा आपका एक भी question छूटे का नहीं relation क्या होता है बातों को समझें सबसे पहले relation पढ़ने के लिए हम लोग को Cartesian product आना चाहिए Cartesian product आप two sets क्या होती है तो मैंने जैसे डाला हीडिंग Cartesian product आप two sets Cartesian product आप two sets यह क्या होता है Cartesian product आप two sets क्या होता है मालते है ए और बी कोई दो सेट है सपोर्च करते हैं ए और बी कोई दो सेट है ठीक है अब इनका जो Cartesian product होता है then Cartesian product of Cartesian product of A and B defined as a cross B जो Cartesian product होता है A और B का उसको क्या लिखा जाता है A cross B लिखा जाता है अब इसके अंदर element कैसे आते है A cross B एक सेट होता है जिसके अंदर ordered pair type के element आते है तो A cross B के अंदर कैसे element आएगा A B type के element आते है such that A जो होता है first element belonging to first set and second element belonging to क्या होता है second set होता है तो A belongs to capital A और B belonging to क्या होगा capital B होगा जैसे for example अगर आपको बताएं अगर माल लो A equal to 1, 2 है B equal to आपका A, B, C है तो A cross B जो होगा A cross B में जानक न पहले A लिखे हो तो A का element आएगा then after किसका आएगा B का आएगा तो क्या हो जाएगा 1 का पहले A से होगा फिर 1 का किसे होगा B से होगा फिर 1 का किसे होगा C से होगा इसी तरह 2 का किसे होगा A से होगा फिर 2 का किसे होगा B से होगा फिर 2 का किसे होगा C से होगा क्लियर है मरी बात और अगर B cross A निकालते अगर B cross A की बात करते तो B cross A में क्या होता A का 1 के साथ फिर A का 2 के साथ इसे तरफ B का फिर करते B का किस के साथ होगा 1 के साथ होगा फिर B का किस के साथ होगा 2 के साथ होगा इसा similarly किस का C का होगा C का 1 के साथ होगा and then C का 2 के साथ होगा अब आप देख रहे हैं खुश सोचो यार 1 का A के साथ जैसे एक family दूसरे family में जाई गई तो आप अगर उनको किसी relationships बुला रहे हो तो क्या वो भी आपको उसी relationships बुलाएंगे नहीं हो सकता है इसी तरीके से देखो यहां से वह ने A को जिस नाम से पुकारेगा A1 को उसी नाम से पुकारेगा कुल गरंटी नहीं है इसलिए A क्रॉस B जो होता है वह B क्रॉस A के इक्वल नहीं होता है तो यह जान लेजिए कि यहाँ पर A क्रॉस B जो होगा वह B क्रॉस A के इक्वल नहीं होगा क्लियर मेरी बार अब एक्ची और देखे जासा A क्रॉस B क्या है? कार्टीजियन प्रडॉक्ट अब टू सेट है एलेमेंट कैसे होते है? और पेर टाइप के एलेमेंट होते है फर्स्ट एलेमेंट बिलाएंट टू फर्स सेट एंड सेकेंड एलेमेंट बिलाएंट टू सेकेंड सेट फर्स्ट जो एलेमेंट होता है जो फर्स्ट एलेमेंट होता है जो एक है उसका जो collection कहलाएगा वो domain कहलाएगा और जो second element होता है वो क्या कहलाएगा range कहलाएगा क्या कहलाएगा range कहलाएगा पर रिलेशन की बात कर लेते हैं अच्छा अब है यहां पर और देखें चाहाँ साथ हो यहां पर एक ची और देखिए ऐसा तो अगर एक पास यह में एलेमेंट है इसको बोलते कॉर्डिनल्टी आफ ए क्या है कॉर्डिनल्टी आफ ए हुआ एक के पास कितने element है एम एलेमेंट है नमबर आफ एलेमेंट इन ए और बी के पास मालो एन एलेमेंट है तो हंडेट परसंट गारंटी है कि ए क्रॉस बी की जो कॉर्डिनल्टी होगी वह यम इन्टू यन होता है वह क्या होता है एम इन्टू यन होता है मने अगर एक के पास यम एलेमेंट है ब अच्छा एक चीज़ और पड़े हो एक चीज़ ये पड़े हो अगर एक की कॉर्डिनिल्टी यम है अगर एक की कॉर्डिनिल्टी क्या है M है कॉर्डिनिल्टी का मतलब क्या हुआ number of elements in A अगर A में YUM ELEMENTS है तो total number of subsets क्या होता है total number of subsets of A क्या होगा 2 के power M होगा क्या होगा 2 के power M होगा क्लियर मेरी बात यह सेट्टूरिम पढ़ाया गया होगा आपको कि अगर A के पास YUM ELEMENTS है तो total number of subsets क्या होगा 2 के power m होगा इसी तरीके से अगर a के पास yam element है b के पास yam element है तो a cross b के पास कितने element हो गए sir yam into yam element हो गए sir yam into yam element हो गए तो total number of subset आप a cross b क्या होगा ये देखो तो total number of total number of subset a cross b ये क्या हो जाएगा 2 के power yam into yam हो जाएगा क्या हो जाएगा 2 के power yam into yam हो जाएगा इतनी बात तो एकदम confirm है आपको अब धिदरे आते हैं relation पे क्योंकि हम लोग को देखो main क्या है कि आप लोग को crash course की तरह हम लोग बता रहे हैं इसमें सभी important questions अब कराये जाएंगे और important concept कराये जाएंगे कि आपका objective type very short type short type long type को कोई भी question छूटे न जो भी हो इसी page में जो आपको दिखाया जाएगा बताया जाएगा उसी में से आए गार्णटी है तो रिलेशन की बात कर लेते हैं रिलेशन क्या होता है रिलेशन की बात कर लेते हैं अगर लिखा जा रहा है मैंने हेडी डाल दिया रिलेशन अगर लिखा जा रहा है आपका लेट आर भी ये रिलेशन अगर आपने ये स्टेटमेंट बोल दिया अगर आपने ये स्टेटमेंट बोल दिया है कि आर जो है वो एक रिलेशन है from a set a to another set b तो इसका बस एक और a कही मतलब होता है कि आर जो होगा वो असरे स्बसेट होका इसका a क्रॉस b का अगर ये ये स्टेटमेंट कहीं दिया गया है या relation के बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि लेट R भी ये relation from a set A to another set B इसका बस एक और A कही मतलब होता है क्या कि जो R होगा आपका जो relation आपका है वह किसका subset होगा? A cross B का subset होगा वह किसका subset होगा? A cross B का subset होगा, एक बार तो ये हो गई आचाया relation जो होता है एक family से दूसरे family में होता है और relation एक भी मादब उसी family में भी तो हो सकता है ऐसा थोड़ी में कि अपने घर में आपका किसी से कोई relation नहीं है आपका किसी को ममी करते हो, किसी को पापा करते हो तो आभी ये relation में define क्या आता promise state A to another सेट B, तो R किसका सबसेट हो गया, A क्रॉस B का सबसेट हो गया, अब मैं कह रहा हूँ, अब मैं कह रहा हूँ, लेट आर बी रिलेशन, लेट आर बी रिलेशन, डिफाइन, अन, सेट A, मैंने लिख दिया कि R क्या एक रिलेशन है, जो कहां डिफाइन होता है, सेट A में डिफाइन होता है, अगर R रिलेशन है, जो सेट A में डिफाइन है, तो इसका बस A का और A कहीं मतलब होता है, कि R जो होगा, वह सबसेट किसका होगा, A क्रॉस A का होगा, वह subset किसका हो जाएगा A cross A का हो जाएगा clear मेरी बात यह मेरी बात clear है आप देखो यह तो बात थी कि अगर R relation है from a set A to either set B then R किसका subset है A cross B का है और यही बता है कि अगर R relation है जो कहां defined set A में तो R किसका subset होगा A cross A का subset होगा इतनी बात confirm है अब मैं कह रहा हूँ A has yun element and B has yun element A की जो coordinate है वो क्या है M है मैं number of elements ही नहीं कितने है yun है और number of elements ही B किता है N है A की जो coordinate हो yun है अब B की जो coordinate हो क्या है N है तो A क्रॉस B की कॉर्डिनिल्टी कितनी होगी? A क्रॉस B की कॉर्डिनिल्टी कितनी होगी? M into N होगी A की जो कॉर्डिनिल्टी है, वह क्या है? M है B की जो कॉर्डिनिल्टी होगी? N है तो A क्रॉस B की जो कॉर्डिनिल्टी होगी M into N होगी क्लियर है? तो total number of relation from A to B, total number of relation from A to B, क्या होगा, then total number of relations from A to B प्राम A to B, क्या होगा, और 2 to the power M into N होगा, अब देखो मेरी बात, क्या देख रहे हो, अगर A की quantity M है, B की quantity कितनी है, N है, अगर A की quantity यहाँ कितनी मैंने बताया, A की quantity मेंने लिखा है, N है, B की quantity N है, तो A क्रॉस B क्रॉस B क्यतनी होगा, N into N हो गई, तो total number of relation from A to B, कितना होगा, 2 के power MN होगा, अचा, total number of subset कितना था, from A to B, अरे A क्रॉस B का, 2 के power MN ही तो था, A क्रॉस B के पास कुल कितने subset थे, 2 के power MN थे, total number of relation कितना था, 2 के power MN ही था, माने ये कहा जा सकता है, हम लोग कहा सकते हैं, कि जितने भी subset होगे A क्रॉस B के, वह A to B एक relation होगा, माने इबरी subset of A क्रॉस B, इजे relation from A to B होगा, मेरी बाद सुनना रही है, क्यों, क्योंकि दोनों के संग्या क्या है, सेम है, तो ये कहा जा सकता है, नोट ये बन के निकलता है, क्या बनता है, इबरी subset of, इबरी subset of, A क्रॉस B, is a relation, is a relation, from A to B होगा, ये बरी subset of A क्रॉस B, is a relation, from A to B होगा, क्लिर मेरी बात, ये बात इदम कंफर्म होगई, तो जितने subset हैं, A क्रॉस B के, उतने ही relation बनते हैं, इसका मतलब, इन दोने statement से, ये कहा जा सकता है, कि A क्रॉस B के, जितने भी subset होगे, वह सब एक relation होगे, from A to B होगा, अर्कोर से एक ही बात करते हैं, तो क्या लिखते हैं, अगर A की कॉर्डिनिल्टी, यन है, यम ही माल लेते हैं, यम ही लिख रहें तो, अगर A की कॉर्डिनिल्टी क्या है, M है, तोटल नमबर आफ रिलेस्टन, तोटल नमबर आफ रिलेस्टन्स, डिफाइंड ओन A, क्या हो जाएगा, 2 के पावर M स्कॉयर हो जाएगा, 2 के पावर क्या हो जाएगा, M स्कॉयर हो जाएगा, क्योंकि YM क्रॉस YM मने YM स्कॉयर, क्लियर मेरी बात, तो यह तो अभी तक यह हम लोग सीखें कि रिलेस्टन क्या होता है, काटीजियम प्रॉडट क्या होता है कितने रिलेशन होंगे और जितने सबसेट होते हैं एक रॉस बीकी वो सब क्या होंगे रिलेशन ही होंगे इतनी बात कंफर्म है इससे ज़्यादा कुल थिरी नहीं पड़नी है इसी थिरी पर आपको सब कुछ होने वाला है आप में लेकर चलना हूँ आपको थोग वालतों समझीएगा अप में लेकर चलना हो हूँ कुछ रिलेशन के बारे में बता दे आपको कि इंपटी रिलेशन क्या होता है इंपटी रिलेशन या इसी को बोला जाता है void relation एक चीज जान लो मैंने बोला a relation capital R defined on a set A is set to be empty relation 5 क्या होता है A cross A का subset होगा 5 जो होगा A cross A का subset होगा उसी 5 क्या बोलता है empty relation बोला जाता है on a set A since 5 subset A cross A 5 क्या होता है subset होता है किसका A cross A का होता है clear बोला बात और अभी बोले हो कि A cross A के जिदने subset होंगे वो सब क्या होंगे relation होंगे defined on a then phi is known as then phi is known as empty relation empty relation defined on a clear है या ऐसे भी कहा जा सकता है no element of A related with any element of A A का कोई भी सदस एक किसी भी सदस से कोई relation नहीं रखता है अगर मैंने बोले है let R be relation and R is said to be empty relation जिसका मतलब यही हो गया there is no any element of A related to any other element of A A का कोई भी element एक किसी भी element से कोई भी सम्बंद नहीं रखता है तो that is called empty relation होगा मैं एक example बताता हूँ empty relation का मालो A बराबर एक दो तीन चार पांच है अब R define कर रहे है define R define R on A R को define कर रहे है कहाँ पर A पर define कर रहे है कैसे R के अंदर उन्ही added pair को लेना है जिनका जो difference हो हमेशा क्या आए 12 I A minus B क्या आएगा 12 I आएगा R के अंदर उन्ही A B को लेना है जो कि A minus B को क्या दिखाए 12 दिखाए तो इसमें किसी भी 2 को मैनस करो या 12 तो नहीं आना है कभी आएगा इसमें किसी भी 2 को करो मैनस करो 12 कभी आएगा माट आएगा माट आप A minus B कर लो तो भी नहीं आएगा देख लो दूसरा देख लोह आजा बोलते हैं universal relation सेकेंड आपका है universal relation सेकेंड आपका है universal relation यूनिवर्सल रिलेशन अगर र इक्वल टू एक रा से हो जाए A relation capital R defined on set A A relation capital R defined on set A Such that R equal to A cross A एक relation R है जो कहाँ defined a set A में और इस प्रकार से है कि R किसके equal है A cross A के equal है तो इस समय R को बोला जाएगा यूनिवर्सल रिलेशन बोला जाएगा आर को क्या बोला जाएगा यूनिवर्सल रिलेशन बोला जायगा और आर को टोटल किसके एक को ले ले, एक क्रॉस एक को ले ले, क्लियर मेरी बात, बात करते हैं आइडेंटी रिलेशन की, बात करते हैं, आइडेंटी रिलेशन की बात करते हैं, आइडेंटी रिलेशन आई मालो है, आइडेंटी रिलेशन कहा डिफाइन करने जा रहे हैं, ए कोई भी व्यक्ति एका पकड़े कोई भी व्यक्ति वह व्यक्ति अपने आप से रिरेटेर होगा ए से ही रिरेटेर होगा बी पकड़ोगे तो बी किसे रिरेटेर होगा बी से होगा सी पकड़ो तो सी किसे रिरेटेर होगा सी से होगा तो आई के अंदर वह ए आएगा वहां का यहां ए आएगा जबकि ए कहां का है ए कहां का है तो यहां क्या देख रहे हैं कि यह पहुत की पहता है में क्या होता है लिभक से एग से अब बात करते है कोई भी रिलेसंट अगर सेट A में डिफाइंड है तो उसको रिफलेक्सिव कब बोला जाएगा उसको सिमेट्रिक कब बोला जाएगा उसको ट्रांस्ट्यू कब बोला जाएगा अगर R कोई रिलेशन है जो डिफाइंड है सेट A में तो हाँ रिलेशन रिफ्लेक्सिव कब बोला जाएगा, सिमेट्रिक कब बोला जाएगा, ट्रांस्टिव कब बोला जाएगा, इस कांसेप्ट को पहले समझें मैंने किस स्टेटमें लिख दिया लेट आर बीरिलेशन, लेट आर बीरिलेशन, डिफाइंड, अनसेट, कैप्टल ए मैंने यह स्टेटमें लिख दिया है कि आर क्या है कि रिलेशन है, जो कहां डिफाइंड है, सेट ए में डिफाइंड है अगर आर बीरिलेशन है, जो कहां डिफाइंड है, सेट ए में डिफाइंड है, तो आर किसका सबसेट होगा, एक क्रॉस एका सबसेट होगा clear मेरी बात तो यहां से आप बोल दोगे sir r जो होगा वो subset किसका हो जाएगा a cross a का हो जाएगा अब बात करते हैं r reflexive कब होगा r symmetric कब होगा और r transitive कब होगा और equivalence relation किसको कहा जाता है then r is said to be then r is said to be तब r को कहा जाएगा क्या कहा जाएगा देखो भाई पहला reflexive पहला क्या होगा reflexive होगा reflexive कब करते हैं r reflexive कब होगा बातों समझेगा reflexive के लिए पहले यह देखो कि जो relation r है वो किस set में defined है reflexive के लिए सबसे पहले यह देखो कि वो relation r किस set में defined है उस set को पकड़ो उस set को पकड़ो तो r कहा डिपाइंड है a में तो reflexive देखने के लिए हमें इसा पहले set में जाना और set में जाके यह देखना कोई भी x कहां कहो a कहो कुछ छूटना नहीं चाहिए a से a में जाके सभी लोगों को पकड़ना है कुछ छूटना नहीं चाहिए for every x belongs to a यह धान रखेगा अगर एक भी element आपसे अगर remove हो गया छूट गया तब reflexive आपका नहीं हो पाएगा तो क्या लिखा है for every x belongs to a and r is reflexive और r क्या है reflexive है तो guarantee है कि कोई भी x अगर a से पकड़े और r अगर reflexive है तो guarantee है कि yaks x जो होगा yaks का order भी खुद yaks के साथ वो कहा होगा r होगा that is yaks जो होगा किस से सम्मनित होगा x से related होगा yaks related to yaks अब relation जो भी दिया गया हो भाई का दिया गया हो बहान के दिया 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 हो r को पढ़ेंगे अगर यह reflexive होगा तो guarantee कोई भी yaks कहां से पकड़े a से पकड़े अगर r reflexive होगा तो yaks का order pair खुद yaks के साथ r में होना चाहिए माने x के से related होगा x से होगा क्लियर है मेरी बात अब देखो जैसे reflexivity का एक समाजिंग नाज यह है जैसे मालो किसी कस्वे में किसी का लोगनी में कहीं भी कोई राम बहादूर सिंग का नाम का व्यक्ति रहता है ऐसे सोचो अब राम बहादूर सिंग नाम का कोई व्यक्ति रहता है अब मालो वो अपने जो उसका पेशा है वो एक दरोगा है तो जब वो घर से निकलता है अपने युन भाम में तो लोग उसको क्या बोलते है अरे दरोगा साब प्रडाम दरोगा साब नमस्कार उसका नाम क्या है राम बहादूर साब है यह हुए रैफलेक्सिविटी तो कोई भी यक्स अगर यह से पकड़े यह ध्यान रखना कुछ फूटना नहीं प्रइए और अगर रफलेक्सिव है। तो गारंटी है कि यह सी Update होगा एक से होगा करते हैं अबaja करते हैं कि शीमेक्रिक की तो दूसरा नमetera ता है symmetric किस relation को symmetric कहा जाएगा किस relation को symmetric कहा जाएगा अब symmetric में set को नहीं देखना है अब symmetric के लिए set को नहीं देखना है, अब हम लोग relation r को देखेंगे, अब symmetric में हम लोग को set को नहीं देखना है, हम लोग को relation r को देखना है, बातों को समझिएगा तो अगर A, B, R में है, अगर A, B, R में है, अगर है तभी की बात करेंगी, ठीक है, जवरजस्ती जाकर नहीं देखना है, बस R को देखो, जो relation आपको दिया गया है, बस उसको देखना है, अगर A, B कहां है, R में है, इफ A, B, belongs to R, और मैंने बोल दिया, कि and R is symmetric, और R क्या है, symmetric है, and R is symmetric, तो गारंटी है, कि अगर A, B, R में है, यदि A, B, if A, B, belongs to R, and R is symmetric, तो यह 100% गारंटी है, B, A, B, R में होगा, B, A, B, कहां होगा, R में होगा, clear मेरी बात, तब यह हो जाता है, symmetric हो जाता है, थ़र नमर आता है, ट्रांस्टिविटी का, कि कोई relation ट्रांस्टिव कब होगा, किसी भी wirчи सन को ट्रांस keeps बहुँला जाएगा कर उधिसी बिटण का गी किसी दूसरे से है तो मेरा डायेट उससे क्या सबस्क्राइब हो अगर मेरा समध इस से है और उसका उसे है तब माम मेरा समय से है नहीं उनका उसे है नहीं कैसे ऊखा क समझी घा तो कहने मιści अगर यह तो क्या बोला जाएगा इफ A B belongs to R अब A का relation किसे है B से अब अगर B का किसे हुआ C से हुआ तब direct A का C से देखेंगे वरना नहीं देखेंगे and B C belongs to R A B कहां बिलांग किया है R में B C कहां बिलांग किया है R में A B belongs to R है B C belongs to R है and R is transdu, अगर R transdu है and R is transdu तो guarantee है कि A C कहां होगा R में होगा A C कहां होगा R में होगा क्लियर है मेरी बात तो reflexivity में set पर जाना है पहले set के सभी मेंबर को देखना है और अगर कोई भी फारिवरी X अगर A में है और R अगर reflexivity है तो access कहा होगा R में होगा, यह होगा reflexivity symmetricity क्या कहता है अगर A B R में बिलांग कर रहा है मने A related to B है और R अगर क्या है symmetric है तो B related to A B होगा यह guarantee है दिसरा क्या कहता है transdu को relation कर आता है, किस relation को transdu को है अगर A का relation B से है B का किससे है, C से है और अगर R transdu है तो guarantee है कि A का relation किसे होगा C से होगा मने A B belongs to R B C belongs to R तो guarantee है कि अगर R transdu है तो A C B R में होगा यहां देखिए, अगर है तो A का relation B से अब B का अगर C से है तब डाइट A का C से देखेंगा B का अगर C से नहीं है तो A का C से नहीं देखेंगे बात करते हैं Equivalence Relation की किस relation को Equivalence Relation बोला जाएगा बात करते हैं Equivalence Relation किस relation को equivalence relation बोला जाएगा माल लेते हैं R एक relation है set A में तो R अगर relation होगा set A में तो R किसका subset होगा A क्रास A का होगा अब अगर R equivalence relation है set A में अब अगर R क्या है equivalence relation है set A में तो R जो है reflexive भी होगा R जो है symmetric भी होगा और R जो है trans to भी होगा मानेट equivalence अगर होना है किसी relation को तो reflexive भी होगा symmetric भी होगा as well as trans to भी होना चाहिए तो क्या बोला जाएगा let R भी है relation let R भी है relation defined on a set A R क्या है क्या है जो कहां defined है set A में defined है अगर R अगर set A में defined है R की relation है जो कहां defined है set A में defined है तो तुरण दिमाग में बार जाना है चाहिए कि R किसका subset होगा A cross A का subset होगा then R is set to be then R is set to be an equivalence relation R को क्या बोला जाएगा equivalence relation बोला जाएगा if R is reflexive R is reflexive symmetric R is reflexive symmetric as well as trans 2 भी होना चाहिए as well as trans 2 भी होना चाहिए तो अगर कोई relation equivalence है अगर कोई relation equivalence है तो guarantee R is reflexive भी होगा symmetric भी होगा trans 2 भी होगा बात करते हैं in-over-sup relation की पहले मैं थियोरी एक बार में complete के लेता हूँ और एक बार फिर आपको पता दूँगा कितने कोशन आएंगे कौन कौन से कोशन आएंगे मैं वह ही कोशन करूँगा जो आपके घ्जाम में आने वाले हैं 100 परसंट गारंटी है आप करके जाएगा देखिए कि सब होई होगा बात करते हैं इनवर्स आपर रिलेशन की बात करते हैं इनवर्स आपर रिलेशन की बात किया जाएगा इनवर्स आपर रिलेशन बात धान समझीगा मने लिकर लिट R-B-A-Relation define let R-B-A-Relation from A to B लिडो R क्या रिलेशन एक कहा से कहा दा let R-B-A-Relation from A to B R क्या एक रिलेशन है कहा से कहा दा A से B तक let R-B-A-Relation from A to B R क्या एक रिलेशन है कहा से कहा दा A से B तक तो A तो पक्ता होगी कि अगर R-Relation है A से B तक तो R किसका सबसेट होगा A क्रॉस B का होगा गारंटी होगी क्या कि जैसा सर आपने लिखा है कि लिट आर भी रिलेस्टन फ्रॉमेस सेट A to B इसका मतलब सर आर जो होगा सबसेट किसका होगा A क्रॉस B का होगा नाव इनवर्स आफ आर नाव इनवर्स आफ आर इस डिनोटेड बाई आर इनवर्स और आर इनवर्स जो होगा इस डिनोटेड बाई क्या है आर इनवर्स आर इनवर्स आर इनवर्स जो होगा वह सबसेट किसका हो जाएगा B क्रॉस A का हो जाएगा तो अगर आर रिलेशन है फ्राम A to B अगर आर इनवर्स बी एक रिलेशन होगा फ्राम B to A होगा अगर वहां आर किसका सबसेट होगा A क्रॉस B का होगा तो यहां आर इनवर्स किसका सबसेट होगा B क्रॉस A का होगा एक ची और जान लो अगर आर सबसेट है अगर आर सबसेट है A क्रॉस B का तो आर में कैसे एलमेंट आएगे सर और प्रेट टेप के आएंगे र में कैसे element आएंगे सर औरे टाइप की सीयल मिर्त होगा यह और किसे हिसे का एक सीधी पात्पस यह समझ लो जो कुछ आर में होगा उसका रिवर्स मार दो जो कुछ आर में होगा आर में एबी टाइप का है तो अगर आर में एबी टाइप का एलमेंट हो जाएगा जैसे अगर में लीग दिया ए बरावर मालो है इब और है एक दो तिन आर मने लिग दिया लिप दिया रिक लिख दिया है कि अच निया कि हुआ और इसको को ब्र को टूल करें तु तुका रिवर्स तुतु ही होगा स्पता है तो आर इंवर्स के अराम से आप निकाल सकते हो अगर आर के इलिमेंट जो भी होगे अगर आर में एवी का element है बहुत है तो र में किस ताइप का element होगा किलीर है मेरी बात। अब एक तीशरम उनन बंता जो बहूत इंपार्टंट है किसी शेट में अगर कुई रिलेस्ट है किसी सेट में、 अगर कूई रिलेस्ट है डिपाइंड ऑने सenizट ए तो अगर रSप keyboard है तो आर क्या होगा सिमेट्रिक होगा अगर यह दोनों बराबर हो जाती है अगर यह दोनों बराबर हो जाती है अगर यह दोनों क्या हो जाते हैं इक्कुल हो जाते हैं तो गरंटी है कि जो रिलेशन मेरा होगा क्या होगा सिमेट्रिक होगा तो थियोरम मैं चलता हूँ और थियोर थियूरम है, थियूरम आपका कत्ता है, A relation R defined on a set A is symmetric. A relation capital R defined on a set A is symmetric. If and only if R equal to R inverse, बहुत important theorem है, पूछ दिया जाता है, थियूरी कांसेट अगर क्लियर रहेगा ना तो कोस्चन में कुछ भी जान नहीं है, बस कोस्चन के फीगर को समझे, कोस्चन कहना कह चाता है आपसे, अगर आप जैसे statement को समझे गए कि कोस्चन के statement यह है, तो आप guarantee बता रहे हैं कि आपको कोई दिक्केत relation में तो होनी ही नहीं है. क्या है देखो? Relation को मैं क्या मानूँगा? Symmetric बानूँगा? क्या दिखाऊँगा? R equal to R inverse. और एक बार क्या मानूँगा? R equal to R inverse है, तो क्या दिखाऊँगा कि R क्या होगा? Symmetric होगा. चलिए proof. Proof देखे इसका. Let R be a relation defined on A defined on A is symmetric. इसी तरीके साब को लिखना भी है. इसलिए मैं लिखने की style को अताते हैं, चलना हूँ. माल लेते R जो है relation है, जो कहां defined is it? A में defined है, और क्या है वो? Symmetric है. तो let R be a relation defined on A is symmetric. तो अगर R symmetric है, तो दिमागे picture बनना चीए, कि अगर A, V, R में होगा, तो B, A, V, R में होना चाहिए. If A, V, belongs to R, then B, A is also belonging to R होना चाहिए. यही तो symmetric होता है. तो चलो भाई. क्या दिखाना है? क्या प्रूब करना है? कि R जो होगा, वो किसके एक्क्वल होगा? R inverse के एक्क्वल होगा. दो सेट का बराबर होते हैं. A और B अगर दो सेट हैं, वो दो सेट का बराबर होते हैं. जब A, B का subset हो जाए. और B किसका हो जाए? A का subset हो जाए. तो देखो जान से. जब A, B का बराबर होते हैं. R के परतियेक मेंबर, every element of R is also an element of R universe. जब R के सभी element कहां को हो जाए? R universe के हो जाए. तो every element of R is also an element of R universe. यही तो करना हैं को. चलो बाई. बस एक तीज़ान लगना, जो R में होगा, उसका जश्ट, reverse जो होगा, वो कहां होगा? R universe में होगा. तो परले यह दिखाने चलना है. परले यह दिखाएंगे, फिर यह दिखाएंगे. इसको A माल लेंगे, उसको B माल लेंगे. Let A, B belongs to R. B any element. यहां का कोई member ले, वो यहां का होना चाहिए. B any element. अब देखो. A, B कहां पर है? R में है. पक्का. R क्या है? symmetric है. And R is symmetric. आपने उपर बोल लखा है, कि Sir, R क्या है? symmetric है. माल लखा है आप लोगोंने. तो अगर R symmetric है, तो guarantee है कि B कहां होगा? Sir, R में होगा. अब मैंने अभी just बोला है, जो कुछ भी R में होगा, उसका just reverse कहां होगा? R inverse में होगा. इसी साथ से, A, B कहां हो जाएगा? Sir, R inverse में हो जाएगा. A, B कहां लिएते? Sir, R में लिएते. अब A, B कहां है? R inverse में है. A, B, वहां का कैसा element था? Sir, कोई भी element था. वहां का कोई भी element अब कहां पर है? R inverse में है. इससे क्या proof होता है? Hence, इससे यही proof होता है, कि R जो है किसका subset है? R inverse का subset है, equation number A. मेरी बात clear है? अब क्या दिखा दे? कि R inverse जो है, वो किसका subset है? R का है. अब चाहे जो भी R inverse में मालो, A भी मान सकते हो, बस जान लेना कि जो भी R inverse में होगा, उसका उल्टा का होगा? उसका just reverse का होगा? R में होगा. यह नहीं किसर उसमें A, B मानें, तो B में अईसा कोई concept नहीं है, सिंपल सी बात, जो चीज R में है, उसका just reverse R inverse में होगा, और जो चीज R inverse में है, उसका just reverse का होगा? R में होगा. बस, इतने समझें. Again, let B, A भी मानें चल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है. B, A भी मानें चल सकते हैं. A, B मानें चल सकते हैं. Again, let A, B belongs to R inverse. B, A निए एलेमेंट, यह यहां का यह कोई भी एलेमेंट होगा. क्लिएर मेरी बात? अब A, B कहां है? R inverse में है. बातों समझेगा. Now, A, B कहां है? सर R inverse में है. और जो कुछ भी R inverse में होगा, उसका just reverse कहां होगा? R में होगा. इसका वालता सर B, A कहां होगा? बेटा R में होगा. और R क्या है? सर सिमेट्रिक है. And R is symmetric. सर R क्या है? सिमेट्रिक है. तो गारंटी है कि अब A, B कहां होगा? सर R में होगा. क्योंकि B अगर R में है, तो A, B भी R में होगा. A, B कहां लिएते? सर R inverse में लिएते. अब A, B कहां है? आर में है आर इनुवर्स के जितने भी अलमेंट ते अब कहां आगा है आर में आगा है इससे क्या प्रूफ हुआ हैंस आर इनुवर्स किसका सबसेट होगा आर का होगा equation number b अब a और b को अगर combine कर दिया जाए तो r इकल टू क्या हो जाएगा r इनुवर्स हो जाएगा from a and b from a and b r इकल टू क्या होगा r इनुवर्स होगा तो थियूर्म का एक पार्ट हो गया proof क्या कि अगर r symmetric है r जो कहां defined है अगर r symmetric है तो r equal to क्या होगा r inverse होगा अब थियूर्म का second part करने जा रहे हैं अब r को r inverse के equal मानेंगे और क्या जिखाएंगे कि r क्या है symmetric है क्लिर मेरी बात क्या मानेंगे let r equal to r inverse क्या दिखाएंगे तो to show that to show that r is symmetric r is symmetric symmetric कैसे प्रूफ होगा अगर a b r में ले है और b a b कहां आ जाए r में आ जाए a b को r में ले है दिखाएंगे बी यह भी कहा है r में है तो r मेरा symmetric हो जाएगा चलो let a b belongs to r since a b कहां पे है r में है और r equal to क्या है sir r equal to r inverse है तो इस r inverse में होता है उसका inverse कहां होता है reverse उसके कहां जाएगा sir r में जाएगा बी यह कहां जाएगा sir r में जाएगा क्या देख रहते a b को r में लेके चलेते बी ये आर में आ गया इसका मत्दब आर क्या है हैंस आर इस सिमेट्रिक हो गया आर क्या हो गया सिमेट्रिक हो गया क्लियर मेरी बात तो यह तियोरम का complete प्रूप था जो कि जान के लिए बहुत ही important है कि अगर आर कोई relation है किसी में है तो अगर आर सिमेट्रिक है तो आर इकल टू आर इनवर्स होगा और अगर आर इकल टू आर इनवर्स है तो आर क्या होगा सिमेट्रिक होगा आगे चलते हैं थोड़ा कांसेप्ट और देख लेते हैं anti-symmetric relation क्या होता है anti-symmetric relation क्या होता है anti-symmetric relation किस relation को anti-symmetric relation बोला जाएगा a relation capital R defined on a set A is said to be anti-symmetric is said to be anti-symmetric कब अगर A B R में है if A B belongs to R अगर A B कहां है R में है और B A B R में है and B A belongs to कहां है R में है अगर A B belongs to R है B A belongs to R है तो गारंटी है कि अगर यह anti-symmetric है तो A equal to B होगा and R is anti-symmetric and R is anti-symmetric अगर R anti-symmetric है तो गारंटी है क्या कि A equal to जो होगा वह B होगा क्लियर है मेरी बात स्वाज़ में आ रही होगी कि anti-symmetric क्या होता है थियोरी बस दो पार्ट और कर ले हैं इसका थियोरी खतम हो जाएगी फिर आपके question स्टार्ट कर देंगे और यह click से बस लगएगा question करने में बात करते हैं कि अगर R equivalence relation है और yes भी equivalence relation है तो R intersection yes भी क्या होगा equivalence relation होगा कहाँ पे set A में तो थियोरम आपका बनता है थियोरम क्या बनता है फियोरम क्या बनता है is again an equivalence relation is again an equivalence relation intersection जो होगा दो equivalence relation का भी क्या होगा equivalence relation होगा intersection of two equivalence relation is again an equivalence relation माल लेते R और yes काने मतलब R और yes अगर दो equivalence relation है किसी set A में equivalence relation on a set A on a set A लिख दीजिएगा is again an equivalence relation on that set on that set अगर R और yes दो equivalence relation है अगर R और yes दो equivalence relation किसी set A में तो R intersection yes भी क्या होगा equivalence relation होगा यही बात हम लोग को proof करनी है तो डालते हैं proof और इस्टार्ट करते हैं let capital R and yes be two equivalence relation be two equivalence relation defined on a set A R और yes क्या है कोई दो equivalence relation है जो कहाँ defined है set A yes में defined है क्या दिखाना है to show that R intersection yes is also an equivalence relation on a अब अगर R intersection yes खुशो चो अगर R intersection yes equivalence relation होगा अगर equivalence relation होगा तो guarantee है क्या कि R intersection yes अगर equivalence होगा तो reflexive भी होगा symmetric भी होगा पक्का बात करते है reflexivity की बात किसी करते है reflexivity की reflexive क्या होता है set का कोई भी element ले उसका added pair R intersection yes में होना चाहिए यह तो मतलब है reflexive का तो reflexive के लिए कहा चलते है set में चलते है तो पहला लिको reflexivity reflexive for every a belongs to capital A तो यहाँ reflexive में सा set चलते है कोई भी a a से ले guarantee है कि a कहा होगा sir a army होगा पक्का and a जो है वो yes में भी होगा क्यों होगा क्योंकि sir यह दोनों के दोनों क्या है equivalence relation है तो reason कहा दे दोगे because both are and yes are equivalence relation on a on a दोनों के दोनों क्या है equivalence relation है कहां पर a में है तो अगर कोई भी a a से पकड़े कुछ छूटना चाहिए नहीं चाहिए मैं बता जीए तो पहले ही every a belongs to capital a a जो है r में भी होगा और a जो है yes में भी होगा a r में भी है a yes में भी है तो a तो common हो गया तो इससे current क्या प्रूफ होता है कि sir a जो है common element है r or yes का तो a जो है r intersection yes में बिलॉंग करेगा अब क्या देख रहेते हैं कोई भी a a का पकड़े a कहां आ गया r intersection yes में आ गया इससे क्या प्रूफ होता है इससे ये प्रूफ हो जाता है कि r intersection yes जो होगा वो reflexi होगा तो इससे क्या प्रूफ होगा hence r intersection yes is reflexi reflexi की बात तो हो गई reflexi की बात तो हो गई अब बस क्या दिखाना है कि r intersection yes जो होगा वो क्या होगा symmetric होगा फिर r intersection yes क्या होगा ट्रांस्टी होगा यही तो बात बात पता नहीं है clear में बात चलते हैं आगे और दिखाते हैं कि r intersection yes जो होगा और फ्लेक्सिव भी होगा सिमेट्रिक भी होगा और क्या होगा ट्रांस्टिव भी होगा क्लियर मेरी बात तो बातों को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि आर इंटरसेक्शन क्या होगा दूसरी एडिन डालते हैं सिमेट्रिक की दूसरा डालते हैं symmetric का symmetric में क्या करते हैं कोई भी AB R intersection यस में देते हैं दिखा जाते हैं कि यह भी उस पर होगा यह तो करते हैं symmetric के लिए let AB belongs to R intersection yes now अगर AB R intersection yes में है रर इंटर सेक्शन yes अगर symmetric है थो BAB R intersection yes में होना चाहिए now AB कहां है R intersection yes में है अगर AB R intersection yes में है तो इसका वज़र यह AB जो होगा R में भी होगा and AB जो होगा ऑगा होगा Sir yes में भी होगा बोलो clear है और R और Yes दोनों के दोनों क्या है Equalance Relation है R और Yes दोनों के दोनों क्या है Equalance Relation है तो obvious symmetric तो होगा ही होगा ऊपर मैंने information दे रखा है तो यहाں से क्या हो जाएगा BA belongs to R and BA belongs to Yes हो जाएगा क्यों? क्यूंकि Sir R और Yes Equalance Relation है औरकर Equalance Relation है तो symmetric तो guarantee होगा अब देखो BA कहा है? R में है फिर BA कहा है? S में है तो BA R में भी है BA S में भी है माने BA क्या होगे? Common element होगे किसका R और S का इससे क्या पुरूफ हुआ? BA जो होगा वो R intersection S में भी हुआ अब क्या देख रहे हो? A भी कहा लिये थे? Sir R intersection S में BA कहां आ गया? Sir R intersection S में इससे क्या पुरूफ हुआ? इससे ये पुरूफ हुआ ये R intersection S जो है वो क्या है? symmetric है Hence R intersection S is symmetric या क्या है? symmetric हो गया clear मेरी बात? अब बात करते हैं Trans2 की बात करते हैं इदर कर अब करते है Trans2 बता दे आपको तिसरा है Trans2 Trans2 में क्या दिखाना है? कि अगर A, B, R intersection S में है फिर B, C, R intersection S में है तो A, C भी कहा होगा? R intersection S में होगा Let A, B belongs to R intersection S and B, C belongs to R intersection S क्या दिखाना होगा? to show that A, C जो होगा? वो कहा होगा? R intersection S में होगा क्लियर ने मेरी बात? आप देखो Now A, B कहा है? A, B कहा है? Sir, R intersection S में और यहां से B, C कहा है? Sir, R intersection S में है A, B अगर R intersection S में है तो A, B कहा होगा? Sir, R में होगा and A, B कहा होगा? Sir, S में होगा यह तो यहां कहा ही होगी? यह इधर कहानी है? उधिर से अगर चलेंगे and लगाके and उधर कर अभी कर देते हैं प्लेस हम को चाहिए थोड़ा सा दिखी लिए होगे आप लो यह तो यहां कहानी थी इधर वाले अब यहां देखो and BC कहा है? Sir, R intersection S में है तो इसका अदर BC कहा होगा? Sir, BC R में होगा और Sir, BC S में भी होगा बोलो clear है? अब A, B, R में है BC R में है और R क्या है? Equalization है यहां से देखो क्या हो जाएगा? A, B, R में आया और BC R में आया और यहां क्या देख रहे है? Sir, A, B, YS में आया A, B, YS का member होगा और BC कहां कहो गया? Sir, YS का member हो गया और R और YS दोनों के दोनों क्या दिया जाए है? Sir, Equalization दिए गया है अगर R और YS Equalization होगा तो 100% guarantee है कि वो ट्रांस्ट्यू होने होना है तो इसी statement से और इसी statement से क्या पाऊगी? यहां से पाऊगी क्या? कि Sir, अगर A, B, R में है BCR में है R Equalence है ट्रांस्ट्यू पक्का होगा माने ACR में होना चाहिए अब वहाँ से क्या हो जाएगा? Sir, AC जो है वो कहां होना चाहिए? S में होना चाहिए अब ACR में है ACS में है इसका मतलब AC जो होगा वो कहां आ जाएगा? Sir, Common में मला गया तो वो R Intersection Yes में होगा इसका मतलब Sir, R Intersection Yes क्या होगा? ट्रांस्टी हो गया और जहां तीनों होते हैं वो क्या कराता है? Sir, Equalence Relation कराता है तो क्या देखें? कि अगर R और Yes दो Equalence Relation है किसी सेट A में तो R Intersection Yes भी क्या होगा? Equalence Relation होगा अब बस एक टॉपिक है वो वी एक्जामपल दताना है तो एक्जामपल सब कल सुरू होगा आपको यहां बता दे अगर R Equalence Relation है सेट A में Yes है, Equalence Relation है सेट A में तो R Union Yes नहीं होगा Intersection होता है लेकिन यूनियन नहीं होता है तो बाइक्जामपल कल आपको यह बताया जाएगा एवन कल आपको सभी Relation के एक्जामपल करा दी जाएगे जो Objective Type के Very Short Type के Short Type के Long Type के जितने भी Question आपके एक्जामपल बनने वाले हैं काम पर Relation का आनद भरपूर तरीके से उठाये होंगे कल फिर मुलाकात करते हैं धन्यवाद